गुड मॉर्निंग यारो, और स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे डेली विलेज लाइफ में। तो क्या हाल है यारो? तो आज अपने दिन की शुरुआत होती है अपनी भांजी जी के संग। अपनी भांजी जी अपनी आजी नानी के संग खेल रही हैं। ये है अपनी दादी जी, मुँह जी सही कर रही हैं गोड़ी बीनने के लिए, और ये अपनी भांजी जी बैलून से खेल रही हैं। फिर मैं चला जाता हूँ छत पे सिनकी डालने के लिए। सिनकी मूली का बनता है। मूली का पहले उसके बढ़िया से घिसो, फिर उसमें कुछ नमक और हल्दी डाल के उसका लेप बनाओ, फिर उसका टिकिया बना के छत पे सुखाने के लिए डाल देते हैं। जब सूख जाता है बढ़िया से तो इसे रख देते हैं घर में बढ़िया से एक जगह। जब घर में सब्जी नहीं रहती, हरी सब्जी या बाकी सब्जियाँ नहीं होती हैं, तब इसे भिजा के इसकी सब्जी बना के खाई जाती है। और ये सवेरे सवेरे का अपना मौसम है अपने गांव का। पीछे मंदिर है, मंदिर के पीछे जस्ट उधर सनराइज हो गया है। फिर मैं नीचे चला आता हूँ, साइकिल निकालता हूँ घर के अंदर से, उसमें कुछ हवा भरता हूँ। हवा भरने के बाद अंदर से झाड़ू लाता हूँ, झाड़ू साइकिल में बांध देता हूँ। अपने दादाजी जा रहे हैं आज मार्केट झाड़ू बेचने के लिए। फिर सुबह साढ़े नौ दस बजे के आसपास बैलों को पानी पिलाने का टाइम हो जाता है, तो मैं दोनों बाल्टी में पानी भरता हूँ और हाथ में लटका के ले जाता हूँ बैलों को पानी पिलाने के लिए। पानी पिलाने के बाद उनको खाने के लिए पैड़ा डाल देता हूँ। फिर मैं घर चलाता हूँ बाल्टी लेके और बाल्टी रख देता हूँ एक जगह जहाँ रखा जाता है। और उधर अपनी दादी जी बरामदे में बैठ के गोड़ी बीन रही होती हैं। सवेरे मुँह सही कर रही थी गोड़ी बीनने के, तो वही गोड़ी बीन रही अपनी दादी जी। फिर करीब शाम के साढ़े तीन चार बजे के आसपास मैं फावड़ा लेके अपने दादाजी के संग और साथ में अपने फ्रेंड को लेके हम लोग आ जाते हैं अपने खेत खलिहान में सेंगा बनाने के लिए। चलने के लिए संतर है, संतर के बगल में कुलवा है और कुलवे के बाद अपना खेत खलिहान है। तो हम लोगों को संतर से अपने खेत में आने के लिए थोड़ा सेंगवा चौड़ा करना है। तो हम लोग दो पहले बना चुके हैं, मतलब दो लकड़ी पहले रख चुके हैं, एक और रख के उसे चौड़ा करना है। तो हम लोग लकड़ी ला के खलिहान में रख दिए हैं, उससे आहर दिए हैं और बढ़िया से अब गड्ढा करेंगे। गड्ढा करने के बाद उस लकड़ी को बढ़िया से फिट करेंगे। फिट करने के बाद रोड थोड़ी चौड़ी हो जाएगी, सेंगवा थोड़ा चौड़ा हो जाएगा, ताकि आने जाने में थोड़ी आसानी हो जाए। फिर जब कभी भी हम लोग अपने फसल अपने खलिहान में दबाएंगे तो सेंगवा चौड़ा रहेगा, तो हम लोग साइकिल आसानी से ले आएंगे अपने खलिहान में, फसल को लादेंगे साइकिल पर और बढ़िया से आसानी से सेंगवा के थ्रू अपने घर ले जाएंगे फसल। इसीलिए हम लोग सेंगवा बनाने के लिए आए हैं, चौड़ा करने के लिए। और ये देखो, ऐसा कुछ आप लोगों को व्यू नज़र आ रहा होगा। आसमान सफ़ेद नीले बादलों से ढका हुआ है, सामने सनसेट हो जाएगा अभी कुछ समय बाद, और खेत में फसल लगे हैं सरसों वरसों के। और ये देखो बस मस्त खूबसूरत सा व्यू है। उसके बाद हम लोग चले जाते हैं अपने दादी जी के पास। अपनी दादी जी वहाँ पर प्याज निरा रही हैं, प्याज का बिया से घास निकाल रही हैं। फिर शाम के करीब छः बजे के आसपास जब मैं किचन में जाता हूँ तो अपनी मौसी जी चिरवा रोटी बना रही हैं अपनी बहन के लिए, क्योंकि बहन जा रही है अपने ससुराल, तो उनके लिए पोहरा तैयार किया जा रहा है। तो चिरवा रोटी कैसे बनती है, तो हम लोगों को चाहिए मैदा। मैदे को गूँथ लेते हैं, गूँथने के बाद बढ़िया से उसका लोई बनाएंगे। लोई बनाने के बाद चौकी पे बेलेंगे, फिर उसके ऊपर तेल लगाएंगे। तेल लगाने के बाद उसका रोल बढ़िया से कर लेंगे। रोल करने के बाद उसके तीन चार पीसेस कर लेंगे। पीस करने के बाद फिर बढ़िया से उसे लंबे लंबे बेलेंगे। बेलने के बाद एक चाकू लेंगे, चाकू लेने के बाद उसे चीरा लगाएंगे और उठा के उसे एक जगह रख देंगे और उसे फिर तेल में पकाएंगे। कढ़ैया हम लोग चढ़ा दिए हैं चूल्हे पे, तेल पक गया, उसमें चितवा रोटी डालो, बढ़िया से पकाओ, पकाने के बाद उसे छान लो। अपनी बहन ससुराल जा रही है, अपनी भांजी अपने घर जा रहे हैं, तो उनके लिए नॉनवेज बनना भी ज़रूरी है। तो अपने घर में एक देसी मुर्गा था, तो हम लोग उसे बढ़िया से आग में भूनते हैं। आग में इसलिए भूनते हैं ताकि उसमें स्वाद आ जाए भाई। आग में भूनने के बाद उसके पीसेस करेंगे। पीस करने के बाद मैं एक सलागी लेता हूँ, लोहे का रॉड, उसमें पीसेस को गूँथता हूँ। गूँथने के बाद उसे आग में भूनेंगे और आग में भूनने के बाद एक कटोरे में हम लोग नमक, लहसुन, मिर्च, धनिया की चटनी के साथ मिक्स करेंगे और उसे फिर भून के हम लोग खा जाएंगे। और मैं एक टंगड़ी भून देता हूँ अपनी भांजी जी के लिए। तो अपनी भांजी जी माँ से एकदम नीच चोट चोट के खा रही है बढ़िया तरीके से। और फिर इसकी हम लोग चिकन कड़ी बनाएंगे। चिकन कड़ी जब बनकर तैयार हो जाएगा तो शाम का अपनी मौसी जी थाली में निकालेंगे, सबके लिए खाना परोसेंगे और हम सभी लोग बैठ के आग के पास खाएंगे। मैं, भांजी जी, अपनी बहन, दादा दादी जी सभी लोग खाएंगे बढ़िया से। खाने के बाद हम लोग सोने चले जाएंगे और फिर अगली सुबह मैं चला जाऊंगा अपनी भांजी जी और अपनी बहन को भेजने के लिए। और इस तरह आज अपना दिन समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरा डेली विलेज लाइफ पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो यारो। मिलते हैं अगली वीडियो में।